Hi everyone and welcome back to Motor Planet. Tata Punch एक बार फिर से हमारे साथ है और हमने टाटा पंच की ऑलरेडी इतनी सारी वीडियोस बना दी है अभी कि हमें लगता है कि हम अब एलिजिबल हैं आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताने के लिए, यानी कि इंजन से लेकर स्पेस से लेकर सारी चीज़ हम आपको इस प्रोज एंड कॉन्स में बताने वाले हैं। चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी यूनिक और इंफॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर ही लाते रहते हैं। अगर बात करूंगा इसके लुक्स की, तो आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि हमें इसका लुक पसंद है और काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि हमें इसका लुक बिल्कुल नहीं पसंद है। बट अगर मैं आपसे इसी के सेगमेंट की दूसरी कार से इसे कंपेयर करने को कहूं तो आप में से बहुत ही कम लोग होंगे जो इस बात से इग्नोर कर पाएंगे कि इसका लुक अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा अपीलिंग और सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है। मोरओवर पंच जो है वो माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में अकेली ही ऐसी कार है जो आपको एक ट्रेडिशनल एसयूवी वाला डिजाइन कैरेक्टरिस्टिक्स देती है और सिर्फ इसी वजह से इसकी जो रोड प्रेजेंस है वो काफ़ी हाई है बाकी कार्स के कंपैरिजन में, जो कि इसके सेगमेंट के आसपास लाई करती है और चाहे तो इसके प्राइस के आसपास भी लाई करती है। ये चीज़ आप तब ज़्यादा फील कर पाएंगे जब आप इसे रोड पे देखेंगे, तब इसका साइज जो है वो आपको काफ़ी हद तक नेक्सॉन जैसा ही लगेगा। मोरओवर इसका जो फ्रंट डिजाइन है वो हैरियर से इंस्पायर्ड है, आप ये सब जानते हैं, इसलिए ये भी एक रीजन हो जाता है कि इसके जो लुक्स है वो फ्रंट से काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। तो अगर आप 5 से 10 लाख के बीच में एक ऐसी कार ढूंढ रहे हैं जो आपको एक अच्छी रोड प्रेजेंस ऑफर करे, तो डेफिनेटली टाटा पंच भी आपकी कंपैरिजन लिस्ट में आ सकती है और शायद हो सकता है इस वजह से काफी लोगों के लिए ये एक परफेक्ट ऑप्शन हो। टाटा हमें कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करता जब बात आती है सेफ्टी की, और यहाँ पे भी पंच में भी हमें यही चीज़ देखने को मिली है, क्योंकि पंच ने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में अचीव किए हैं 5 स्टार रेटिंग्स। ये जो कार है वो बेस्ड है टाटा के अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म पे, और पंच के लॉन्च होने से पहले अल्ट्रोज भी इसी प्लेटफॉर्म पे बेस्ड थी और अल्ट्रोज ने भी same ही क्रैश टेस्ट रेटिंग अचीव की थी। बट यहाँ पे पंच का स्कोर जो है वो अल्ट्रोज से थोड़ा सा ज्यादा है, इस वजह से सेफ्टी के हिसाब से भी ये कार काफी अच्छा ऑप्शन बन जाती है 5 से 10 लाख के बीच में। और हो सकता है अगर आप एक सेफ कार ढूंढ रहे हैं इस प्राइस रेंज में, तो हो सकता है टाटा पंच आपके लिए भी एक परफेक्ट ऑप्शन हो। अगर मैं आपसे कहूँ गाइस कि प्रैक्टिकल कार कौन सी होती है, तो आप में से काफी सारे लोग ऐसे होंगे जो कहेंगे कि भाई प्रैक्टिकल कार तो वो होती है जिसमें आपको स्टोरेज प्लेसेस ज्यादा मिले। कुछ लोग होंगे जो ये कहेंगे कि प्रैक्टिकल कार उसे कह सकते हैं हम जिसमें आपको बूट स्पेस ज्यादा मिले। कुछ होंगे जो इंटीरियर के स्पेस को ज्यादा प्रायोरिटी देंगे, और लास्ट में कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि जो ये कहेंगे कि प्रैक्टिकल कार वो होती है जिसका ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा हो, क्योंकि इंडिया में हमें रोड्स की कंडीशन पता है और इनफैक्ट सिटी में भी अगर आप इंडियन रोड्स पे गाड़ी चलाते हैं तो पॉट होल्स वगैरह आपको दिखने बहुत ही मामूली सी बात है। अगर मैं आपसे कहूँ यही सारी क्वालिटीज़ आपको एक ही कार में मिल जाए तो क्या वो कार आप प्रैक्टिकल कंसिडर करेंगे या फिर नहीं?
आप में से काफी सारे लोग इसे प्रैक्टिकल कंसिडर करेंगे क्योंकि यही सारी क्वालिटीज आपको टाटा पंच में दी गई है। स्पेस की बात करें इंटीरियर के, काफी अच्छा स्पेस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और सीटिंग कंफर्ट की बात करें, मतलब आप सब जानते हैं कि 90 डिग्रीज डोर ओपनिंग आपको इसमें मिलती है। फोर एडल्ट्स के लिए काफी अच्छा स्पेस है। फाइव अगर बैठना चाहे तो वो भी बैठ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। स्टोरेज प्लेसेस आपको काफी सारे मिल जाते हैं। इसी के साथ बूट स्पेस की बात करें तो 366 लीटर्स का आपको massive boot space Tata Punch में देखने को मिलता है। और अगर आप इससे भी सेटिस्फाइड नहीं है तो ग्राउंड क्लियरेंस को भी मैं यहाँ पे रख देता हूँ प्रैक्टिकलिटी की लिस्ट में। इसमें जो आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है वो मिलता है 187 mm का, जो कि काफी हाई ग्राउंड क्लियरेंस है। और अगर आप सिटी में इसे ड्राइव करते हैं, टेरन वगैरह में भी इसे ले जाएंगे तो भी आपकी गाड़ी टच होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे। और अगर आप सोच रहे हैं सिर्फ ग्राउंड क्लियरेंस की वजह से मैं ऐसा कह रहा हूं, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसका अप्रोच एंगल जो देखेंगे आप वो भी काफी ज्यादा है, जो कि अराउंड 20 डिग्री के आसपास। और इस वजह से भी टाटा पंच को हम डेफिनेटली एक प्रैक्टिकल कार कंसिडर कर सकते हैं। और हो सकता है इस रीजन की वजह से भी शायद आप में से काफी सारे लोगों के लिए ये कार एक परफेक्ट ऑप्शन हो। जब बात करते हैं सिटी में ड्राइविंग की, तो सबसे पहले हमारे पास जो टेंशन होती है, जो न्यू कमर्स को स्पेशली होती है, वो ये होती है कि हम सिटी में हैजल फ्री ड्राइविंग कर पाएंगे या नहीं अपनी न्यू कार से। और पंच यहाँ पे भी आपको एक चीज में इंप्रेस करने वाली है, जो कि है इसकी हैजल फ्री ड्राइविंग और हैंडलिंग। अगर बात करें सिटी की स्पेसिफिकली, तो इसकी जो हाइट है वो आप सब जानते हैं थोड़ी सी ज्यादा है, राइड हाइट। इस वजह से जब आप इसमें बैठते हैं और आप पूरा जो व्यू लेते हैं फ्रंट के बॉनेट वगैरह का, तो आपको काफी क्लियरली इसका बॉनेट विजिबल होता है। मोरओवर इसमें आपको कोई भी ब्लाइंड स्पॉट देखने को नहीं मिलता, जिसकी वजह से सिटी में से मनूवर करना बहुत ही ईजी हो जाता है उन लोगों के लिए भी जो रिसेंटली गाड़ी चलाना सीखे हैं। इसके अलावा स्टीयरिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा लाइट है इसका, आपने चलाई होगी तो आपने ये चीज़ नोटिस की होगी, जिसकी वजह से सिटी में आप इसे बहुत ही आराम से टर्न्स पे भी मोड़ सकते हैं और स्ट्रीट में भी इसे आराम से ले जा सकते हैं। मोर ओवर अगर गाड़ी की लेंथ की बात करूं तो इसकी जो लेंथ है वो टियागो से थोड़ी सी ज़्यादा है, बट अल्ट्रोज़ से थोड़ी सी कम है। ये भी एक रीज़न है कि अगर आप इसे टाइट पार्किंग प्लेस में पार्क करेंगे तो आपको कोई इशू नहीं होगा इसे पार्क करने में, क्योंकि इसकी जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है और हाइट जैसे कि मैंने बताया इतनी है कि आपको पूरे एरिया का आइडिया लग जाता है। इन ए नटशेल आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि ये जो कार है इसे ड्राइव करना सिटी में काफ़ी हैजल फ्री है और अगर आपकी फर्स्ट कार होने वाली है तो डेफिनेटली आप इसे आराम से ड्राइव कर पाएंगे। अब गाइस पेट्रोल की प्राइस जो है वो आप सब जानते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो ऐसे में हमें एक ऐसी कार की ज़रूरत ज़्यादा पड़ जाती है जो आपको अच्छी माइलेज ऑफर करे। और टाटा पंच यहाँ पे भी आपको इंप्रेस करेगी अपनी माइलेज से, क्योंकि इसमें जो आपको इंजन मिलता है वो थ्री सिलेंडर इंजन है, 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन है और इस वजह से माइलेज जो है इस कार की काफ़ी अच्छी है। आप सिटी में इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं 13 टू 14 किलोमीटर की अप्रॉक्सीमेट माइलेज और हाईवे पे आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं 17 टू 18 किलोमीटर की माइलेज। ऑल्दो यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि माइलेज पर्सन टू पर्सन भी वेरी कर सकती है आपके ड्राइविंग स्टाइल पे। तो गाइस ये बात कर ली हमने टाटा पंच के प्रोज की। अब आपको ऐसा ना फील हो कि मैंने इसकी सिर्फ तारीफ ही की है, तो मैं वीडियो को बैलेंस करने के लिए अब आपको इसकी कुछ कमियां बताने वाला हूं कि क्या क्या कौन सा आपको टाटा पंच में देखने को मिलते हैं।
तो गाइस सबसे पहले इसकी कॉन की बात करूं तो आप सब जानते हैं कि इसमें आपको सिर्फ एक ही इंजन देखने को मिलता है, जो कि है इसका नेचुरली एस्पिरेटेड 1.2 लीटर का रेवाट्रॉन इंजन। अब बात करूं अगर इसकी पेट्रोल इंजन की परफॉर्मेंस की, तो वो परफॉर्मेंस बिल्कुल डिसेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। एक माइक्रो एसयूवी से हम थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करते हैं और वहाँ पे जब बात करते हैं टाटा के 1.2 लीटर के रेवाट्रॉन पेट्रोल इंजन की, तो वो इंजन जो है वो टियागो में भी यूज़ होता है, टिगोर में भी यूज़ होता है और एल्ट्रोस में भी यूज़ होता है। बट उन तीनों कार्स में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम हमें इसलिए देखने को नहीं मिलती क्योंकि उन कार का प्राइमरी फंक्शन टाटा ये क्लेम नहीं करता कि वो कार आपको ऑफ रोडिंग में हेल्प करेंगी, बट इसका प्राइमरी फंक्शन टाटा क्लेम करता है कि ये जो कार है वो आप थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। एंड तब आपको हो सकता है थोड़ा सा फील हो कि काश इसमें एक और इंजन होता, टर्बो पेट्रोल इंजन होता या फिर डीजल इंजन होता, तो शायद यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन बन जाता, जो कि आपको ऑलरेडी टाटा अल्ट्रोस में भी देखने को मिलते हैं। बाकी अगर कुछ रूमर्स की माने तो गाइज नेक्स्ट ईयर तक आपको शायद टाटा पंच में भी एक डीजल इंजन का ऑप्शन देखने को मिल जाए और उसके बाद आपको टर्बो पेट्रोल का इंजन भी देखने को मिल सकता है। बट एट प्रेजेंट जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब आपको सिर्फ एक ही इंजन देखने को मिलता है इसमें, और ये जो इंजन है वो 3 सिलेंडर यूनिट है, आप सब जानते हैं। इस वजह से रिफाइनमेंट भी इसकी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है जितना कि हमें एक 4 सिलेंडर वाली कार्स में देखने को मिलता है। तो अगर आप डीजल इंजन के शौकीन हैं तो आपको हो सकता है नेक्स्ट ईयर तक वेट करना पड़े, या फिर अगर आप टर्बो पेट्रोल के भी शौकीन हैं तो भी आपको नेक्स्ट ईयर का एटलीस्ट वेट करना ही पड़ेगा। सेकंड कॉन जो है वो है इसका प्राइस। अब आप बोलेंगे कि प्राइस कैसे, प्राइस तो इसका सही है, तो मैं भी यही कहता हूं कि गाइज इसका जो इंट्रोडक्टरी प्राइस है, जो कि इसके बेस वेरिएंट का प्राइस है, वो बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जब बात करते हैं टॉप वेरिएंट की, Creative वेरिएंट अभी हमारे साथ है, तो इसका जो मैनुअल वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस है वो है अराउंड 8.50 लाख रुपीस, जो कि आपको ऑन रोड अराउंड 9 से 9.5 लाख के आसपास पड़ जाएगा। अब आप खुद सोचिए कि गाइज इतने प्राइस में आपको आराम से इसकी बड़ी वाली सिबलिंग टाटा नेक्सॉन का एक्सएम वेरिएंट भी आ जाएगा आराम से, जो कि इससे ज़्यादा पावरफुल भी होगा, इससे ज़्यादा आपको स्पेस भी ऑफर करेगा और इससे ज़्यादा प्रैक्टिकल भी होगा। तो Creative वेरिएंट की जगह क्यों ना टाटा नेक्सॉन का एक्सएम वेरिएंट भी लोग कंसिडर करें। इस वजह से मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा है कि लोग क्या कर रहे हैं कि इसके बेस वेरिएंट को कंसिडर कर रहे हैं और अपनी तरफ से उसमें मॉडिफिकेशन करवा के आफ्टर मार्केट उसे टॉप वेरिएंट जैसा ही बना रहे हैं। ऑल्दो ये चीज़ नेचुरल है कि जितना अच्छी फिट एंड फिनिश आपको ये टॉप वेरिएंट देगा उतनी आफ्टर मार्केट आपको फीचर्स लगवाने पे नहीं मिलेंगी। फिर भी काफ़ी सारे लोगों की पर्सनल प्रेफरेंस भी होती है ये, और दूसरा हमें कई बार अपनी पॉकेट भी देखनी पड़ती है कार खरीदने से पहले। तो इस वजह से भी आप भी ये चीज़ नोटिस करेंगे कि लोग जो है वो इसके लोअर वेरिएंट्स को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं इसके टॉप वेरिएंट के कंपैरिजन में। बाकी आप हमें नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने अगर पंच चूज की है अभी तो आपने कौन सा वेरिएंट इसका चूज किया है।
अब गाइस इसमें आपको मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन दोनों ही आता है। बात करूं अगर परफॉर्मेंस की मैनुअल की, तो मैनुअल ट्रांसमिशन काफी अच्छा है और मजे भी आते हैं आपको उसे ड्राइव करने में। पर जब बात आती है एएमटी की, तो एएमटी की जो शिफ्टिंग है वो इतनी ज्यादा क्विक और रेस्पॉन्सिव नहीं है और थोड़ा सा जर्की सी फील होती है एएमटी की इसकी परफॉर्मेंस। तो इस वजह से मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो आप पंच खरीद सकते हैं और साथ ही साथ उसका मैनुअल वाला वेरिएंट ऑप्ट करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। हाँ, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा नीड है एएमटी की, ऑटोमेटिक की, सिटी में ड्राइव करने के लिए, तब आप स्विच कर सकते हैं इसकी एएमटी वाले वर्जन की तरफ। तो गाइस ये हो गए टाटा पंच के कुछ प्रोज एंड कॉन्स जो कि मुझे लगा कि आपसे डेफिनेटली शेयर करने चाहिए। तो अगर आपको कोई और क्वेरी है इस गाड़ी से रिलेटेड या फिर टाटा की कोई और कार से रिलेटेड, तो मेक श्योर आप नीचे दिए कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलें। और अगर आपको कोई और वीडियो भी देखनी है इससे रिलेटेड या टाटा की दूसरी कार से रिलेटेड, तो आप हमसे नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है गाइज, तो मेक श्योर आप इस वीडियो को थम्स अप देना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।